Hi friends, मेरा नाम रवि है और आप देख रहे हैं Brainometer by Ravi ji. So दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं electronics breadboard के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। इस वीडियो में मैं electronics breadboard के कनेक्शंस और उनके टाइप्स और उस breadboard पे हम कैसे किसी सर्किट को डिज़ाइन करते हैं, कैसे उसको यूटिलाइज करते हैं और कैसे उस सर्किट को डिस्ट्रॉय करते हैं, breadboard क्यों यूज़ करते हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं पूरा बात करूंगा। तो अगर हम breadboard की बात करें, what is a breadboard? तो breadboard क्या है? एक ऐसी डिवाइस जिसपे हम एक electronics कंपोनेंट के थ्रू एक सर्किट डिज़ाइन करते हैं, जो कि उस सर्किट को हम यूटिलाइज करते हैं किसी भी प्रोजेक्ट में। यहाँ पे आपको एक इमेज दिख रही होगी व्हाइट कलर में, जो ब्रेड टाइप की दिख रही है, इसी को हम breadboard बोलते हैं। breadboard यही है आपका। सो यहाँ पे breadboard में कई सारे होल्स दिख रहे हैं आपको, ये होल्स आपके कनेक्शन पॉइंट होते हैं। तो इनके बारे में मैं अभी आगे बात करूंगा। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि breadboard क्या होता है। breadboard, a breadboard is a solderless device for temporary prototype with electronics and test circuit design. So breadboard क्या है? breadboard एक सोल्डरलेस, मतलब हम इस पे विदाउट सोल्डरिंग कोई भी कंपोनेंट, electronics कंपोनेंट इसमें कनेक्शन करके एक सर्किट डिजाइन कर सकते हैं और उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। सिंपल वे में हम ये बोल सकते हैं कि विदाउट सोल्डरिंग हम इस पे electronics कंपोनेंट के थ्रू कोई भी सर्किट डिजाइन कर सकते हैं, उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं और उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो सेकेंड पॉइंट पे अगर बात करें, a platform where we can make a circuit easily without soldering and simulating it, there no soldering और desoldering of any electronic component. तो यहाँ पे अगर बात करें कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसपे हम इजीली किसी भी सर्किट को डिजाइन कर देते हैं विदाउट सोल्डरिंग, उस सर्किट को डिजाइन करते हैं और वहां पे हम सोल्डरिंग या डिसोल्डरिंग नहीं करते हैं किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को, तो ऐसे बोर्ड को या ऐसे प्लेटफॉर्म को हम breadboard बोलते हैं। तो ये आपको breadboard दिख रहा होगा, इसी को हम breadboard बोलते हैं। तो आगे इसका बेनिफिट क्या है, breadboard को यूज करने में क्या बेनिफिट है हमारा, तो इस पे एक बार बात कर लेते हैं। तो breadboard अगर हम यूज करते हैं तो इसका बेनिफिट, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि यहाँ पे हम विदाउट सोल्डरिंग या विदाउट डीसोल्डरिंग प्रोसेस के कोई भी सर्किट डिजाइन कर सकते हैं और या उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो यूटिलाइजेशन ऑफ your time, यहाँ पे समय की बचत होती है। दूसरा, easily you design any circuit, आप इजीली इस breadboard पे, जैसे कि यहाँ पे एक साइड में इमेज दिखाई गई है, ऐसा आप breadboard पे कोई भी सर्किट डिजाइन कर सकते हैं easily. It is best for learning purpose, अगर आपको सीखना है तो breadboard आपके लिए बेस्ट है। लर्निंग पर्पस से breadboard सबसे बेस्ट माना जाता है। And you can test and simulate any circuit on breadboard. Breadboard पे आप कोई भी सर्किट बना सकते हैं, उसको सिमुलेट कर सकते हैं, उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं, तो इजीली इस पे हम काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारे बेनिफिट्स हैं breadboard के, breadboard हम इजीली यूटिलाइज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट पॉइंट है connection of breadboard. Breadboard में कनेक्शंस कैसे होते हैं तो उनको समझते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि बहुत लोगों को कनेक्शन में बहुत दिक्कत होती है, तो कनेक्शन पॉइंट जरूर समझ लेना, क्योंकि कनेक्शन पॉइंट में अगर आप ये कनेक्शन पॉइंट समझ लिए तो आप breadboard पे हर एक सर्किट डिजाइन करने में बहुत ही आसानी होगी आपको।
तो अभी अगर हम बात करें यहाँ पे breadboard में जो सबसे लास्ट में लाइन होती है उसको हम पावर लाइन बोलते हैं या पावर रेल बोलते हैं। वैसे ही हम अपोजिट साइड में दूसरी तरफ देखें तो उसमें हम जो अंदर के साइड में जो लाइन होती है उसको हम पावर लाइन में ही कंसीडर करते हैं। तो इन दोनों को हम आपस में कनेक्ट कर सकते हैं जब कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं। अगर हमने सर्किट यूटिलाइज करना है, इस पे breadboard पे बनाना है, तो इन दोनों पॉइंट को हम कनेक्ट कर लेते हैं आपस में। ऐसे ही एक ग्राउंड की लाइन होती है, तो ये हमारी ग्राउंड की लाइन रखी गई है और ये भी हमारी ग्राउंड की लाइन रखी गई। तो यहाँ पे जो ये कनेक्शंस होते हैं ये हमारे ऐसे हॉरिजॉन्टल में कनेक्शन होते हैं सारे, तो ये आपस में पॉइंट सारे कनेक्टेड होते हैं। तो यहाँ पे आ, कई टाइप के breadboard होते हैं। तो यहाँ पे हमने नॉर्मली कनेक्शन बताया है, अभी अभी इसके टाइप्स पे बात करेंगे। अब अगर हम सर्किट एरिया की बात करें जहाँ पे हम पूरा सर्किट डिजाइन करते हैं, ये दोनों लाइन हमारी पावर लाइन और एक ग्राउंड लाइन हो गई। अब बाकी यहाँ पे सर्किट जो डिजाइन करते हैं तो सर्किट एरिया में डिजाइन करते हैं, तो इनका जो कनेक्शन होता है वो वर्टिकल लाइन में होता है कनेक्शन, मतलब इस पॉइंट से यहाँ तक कनेक्शन होगा और इस पॉइंट से यहाँ तक कनेक्शन होगा, बट ये बीच की जो लाइन है ये आपकी डिस्कनेक्ट करेगी इन दोनों एरिया को। तो कनेक्शन आपको समझ में आ गया होगा मे बी। सो यहाँ पे जो आगे आ, मैं इसके बारे में बात करूंगा तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कनेक्शन कैसे होते हैं। तो अभी हम बात करने वाले हैं breadboard कैसा दिखता है। तो यहाँ पे जैसे आपके ये कनेक्शंस हैं, तो ये आपके कनेक्शंस कैसे हैं, ऐसे हैं। मतलब इस पॉइंट से अगर आप कनेक्शन लेते हो तो इस पॉइंट से भी कनेक्शन ले सकते हो, मतलब सेम पॉइंट है ये। और यहाँ भी ऐसे ही है, यहाँ पे अगर ए पॉइंट से हम कनेक्शन लेते हैं तो ए से हमारा बी भी कनेक्टेड है, सी भी कनेक्टेड है, डी भी कनेक्टेड है और ई भी कनेक्टेड है। तो ये सारे कनेक्शंस आपस में कनेक्टेड होते हैं। और बाकी breadboard का अगर हम बैक देखें तो ये एक डबल साइडेड टेप लगा होता है इसके पीछे। तो डबल साइडेड टेप जब हटाएंगे तो उनका कनेक्शंस कुछ ऐसा दिखेगा। तो कनेक्शन जैसा मैं बता रहा था कि ये लाइन पूरी एक साथ कनेक्ट होती है और ये इंडिविजुअल ऐसे ऐसे कनेक्टेड होते हैं। सो, अभी यहाँ पे टाइप्स ऑफ breadboard की बात कर रहे हैं, तो पहला टाइप आपका फुल प्लस breadboard होता है। फुल प्लस breadboard में क्या होता है कि आपके जो holes in the row plus are connected, मतलब अगर आपके ये जो होल्स हैं ये यहाँ पे बीच में गैपिंग नहीं होती है, इसमें सारे आपके जो प्लस रेल होती है और माइनस रेल, मतलब ग्राउंड वाली जो रेल होती है, मतलब ग्राउंड रो और प्लस रो दोनों आपस में एक सीरीज में कनेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे कोई ब्रेक नहीं होता है बीच में, तो इसमें कनेक्शंस आपके पूरे कंबाइन होते हैं। मतलब यहाँ से आप अगर इस पॉइंट से उठाते हैं कनेक्शन तो यहाँ तक कनेक्शन आपका जाता है। तो नेक्स्ट आपका breadboard क्या है, फुल breadboard. तो फुल breadboard में क्या होता है कि बीच में ब्रेक होता है। यहाँ पे जब पांच स्लॉट्स आपके काउंट हो जाएंगे उसके बाद एक बीच में ब्रेक आएगा। तो ये ब्रेक होता है, ये डिवीजन होता है जो हमारी पावर लाइन और ग्राउंड लाइन को बीच से ब्रेक कर देता है। तो यहाँ पे हम जंपर का यूज करके इन दोनों को कनेक्शन करते हैं। जैसे कि फुल प्लस में कनेक्शन पूरा एक लाइन से था, सीरीज से था, लेकिन इसमें बीच में एक ब्रेक होता है। तो बाकी यहाँ पे कनेक्शन में कोई चेंजमेंट नहीं होता, बाकी जैसे उसमें था वैसे ही यहाँ भी होता है। और यहाँ पे बस बीच में ये आपका डिस्कनेक्ट करता है इस इस वाले एरिया को और इस वाले एरिया को।
सो, अभी बात करते हैं half and half plus breadboard की। तो ये आपका हाफ बोर्ड है जिसमें आपके कनेक्शंस सिमिलर होते हैं, वैसे ही कनेक्शन दिखाए गए हैं। और दूसरा आपका हाफ प्लस बोर्ड है जिसमें आपके कनेक्शन में कोई डिफरेंस नहीं है। इसमें बस आपका जो रेड लाइन होती है वो पावर लाइन इंडिकेट करती है, ब्लू जो होती है वो ग्राउंड इंडिकेशन होता है। तो यहाँ पे बस आपका इंडिकेशन के लिए दो लाइन प्रोवाइड की जाती हैं, बाकी कोई डिफरेंस नहीं होता है दोनों में, हाफ एंड हाफ प्लस में। बस इसी डिफरेंस की वजह से इसको हाफ प्लस में कंसीडर कर लेते हैं और इसको हम हाफ में कंसीडर करते हैं। तो दूसरे breadboard की बात करें तो mini and tiny breadboard. तो मिनी breadboard में क्या होता है कि यहाँ पे कोई भी नोटेशन नहीं होता है। और एक चीज़ आपने यहाँ पे नोट किया होगा कि मिनी breadboard में पावर लाइन और ग्राउंड लाइन का कोई ऑप्शंस नहीं दिया होता है। यहाँ पे सिर्फ सर्किट एरिया ही सर्किट एरिया ही दिया होता है जहाँ पे हम सर्किट डिजाइन कर सकते हैं, सर्किट वाले पॉइंट्स दिए होते हैं, उसी पे सर्किट डिजाइन करते हैं। टिनी breadboard में क्या होता है कि यहाँ पे नोटेशन होता है। इन दोनों में डिफरेंस बस यही है कि यहाँ पे नोटेशन होता है और यहाँ पे नोटेशन कोई नहीं होता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे होंगे A B C D E और one five ten fifteen twenty, ये आपके नोटेशन दिए हुए हैं, बाकी कोई डिफरेंस नहीं होता है यहाँ पे। सो, जिसमें नोटेशन होता है वो टिनी बोर्ड होता है और बाकी जो विदाउट नोटेशन है वो आपका मिनी breadboard है। सो, ये आपके दोनों breadboard हो गए। तो नेक्स्ट बात करेंगे तो नेक्स्ट क्या है, B B three zero one breadboard. तो ये breadboard कैसा होता है, इसमें बस आपका इसमें जो ग्राउंड लाइन और पावर लाइन होती है उसमें से एक ही लाइन दी होती है। तो यहाँ पे हम एक लाइन को पावर लाइन में कंसीडर कर सकते हैं या फिर आप ग्राउंड लाइन भी, एक को ग्राउंड भी बना सकते हैं। और बाकी यहाँ पे कोई वैसा डिफरेंस नहीं है, बाकी सारे कनेक्शन सेम होते हैं। और यहाँ पे सबका इंडिविजुअल नोटेशन भी दिया हुआ है और एक को एक्स से रिप्रेजेंट किया है एक लाइन को और एक को वाई से रिप्रेजेंट किया गया है। बाकी इस breadboard को हम किसी भी जगह पे नट बोल्ट से इसको फिक्स कर सकते हैं। तो ये breadboard हमारा किसी भी प्रोजेक्ट के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं इसको। सो नेक्स्ट बात करते हैं, अभी आपके सारे breadboard ओवर हो गए, सारे टाइप्स के breadboard ओवर हो गए। तो यहाँ पे क्या है, ये जो आपका है ये breadboard पे एक प्रोजेक्ट बना के दिखाया गया है जिसमें ऑर्डिनो का यूज किया गया है। तो यहाँ पे एक डेमो दिया गया है कि आपको कैसे किसी breadboard पे सर्किट डिजाइन करते हैं और उसको कैसे हम टेस्ट करते हैं, कैसे उसको यूटिलाइज करते हैं, तो वो दिखाया गया है इस इमेज के थ्रू। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो कनेक्शंस हैं वो जैसे इस लाइन से कनेक्शन है तो इस लाइन पॉइंट है डायोड का वो ट्रांजिस्टर के एक पॉइंट से कनेक्टेड है। बाकी जो डायोड का दूसरा मतलब प्लस पॉइंट ही एक मोटर के प्लस पॉइंट से कनेक्टेड है। तो ऐसे यहाँ पे कनेक्शन दिखाए गए हैं। तो कनेक्शंस आपके breadboard पे ऐसे ही होते हैं। बाकी यहाँ पे जो ऑर्डिनो में ग्राउंड लाइन जा रही है वो ब्लैक से डिनोट की गई है और बाकी जो प्लस लाइन जा रही है वो आपकी सप्लाई वाली वो रेड से डिनोट की गई है।
तो ये आपका breadboard पे एक सर्किट डिज़ाइन करके दिखाया गया। ये एक प्रोजेक्ट है जिसपे breadboard पे हमने बनाया है और इस breadboard पे बनाने के बाद इसको यूटिलाइज किया गया है। breadboard को यहाँ पे एलईडीज़ को कनेक्ट किया गया है, फिर उसके आसपास में रजिस्टर को कनेक्ट किया गया है, फिर कई सारे जंपर वायर का यूटिलाइजेशन करके हम ऑर्डिनो का इस्तेमाल करके, ऑर्डिनो यूनो का यूटिलाइजेशन करके यहाँ पे सबको कनेक्शन किया गया है और फिर उसके बाद हम इस प्रोजेक्ट को रन करके दिखा रहे हैं। तो ये आपका क्या है, एक breadboard है। breadboard का कैसे हम यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, कैसे उस पर सर्किट डिज़ाइन हो रहा है, ये सारी चीज़ें इस पर दिखाई गई हैं। तो ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और आपको ऐसी ही मैं टेक्निकल इन्फॉर्मेशन देता रहूँ। Thanks for watching.